नमस्कार वक्तो चला है वार पलटवार का मैं हूप प्रिया खरे कोलकाता रेप कांड पूरे देश भर को हिला कर रख चुका है अभी तक इसकी सचाई क्या है इसकी गुत्थी सुलज ही नहीं पाई है एक के बाद एक लाइफ डिडेक्टर मसीन से जाच की जारी है आरोपियों की लेकिन उसके बावजूद भी फिलाल कुछ सच सामने नहीं आ पाया है आज मुख्या आरोपी संजय राय का टेस्ट किया गया लेकिन अभी तक सच सामने नहीं आया है उमीद जोताई जारी है कि इस शायर सच आ जाए लेकिन इन सब के भी समझने वाली बात है कि जुस्तरा से रेपकांड हुआ हत्या की गई देश में विरोध प्रदर्शन किये गए सिर्फ एक जगा कोलकाता की ही बात नहीं है या पश्यम बंगाल की बात नहीं है बलकि राज्य हर एक राज्य में विरोध प्रदर्शन हुए ट्रेनी डॉक्टरों ने हरताल किया इसके बाद हाई कोट ने इस मामले पर संग्यान लिया और ये केस CBI के हाँ चला गया अब परते दर परते खुलनी शुरू हो गई है लेकिन सिवाल अभी बही है कि क्या आरजी कर हॉस्पिटल में कुछ ऐसा अव्यात काम चल रहा था जिसकी जानकारी ट्रेनी डॉक्टरों को थी और इसी वज़ा से उसकी हत्या की गई तमाम चीजे जानने की कोशिश की जारी है लेकिन अभी भी काई परत खुलने बाकी है इस वीच प्रधान मंत्वी नरेंदर मोदी ने ये कह दिया है कि नीचे से उपर चाहे जो भी आरोपी है और इसमें जिनकी भी सनलिप्तता हो उन्हें किसी भी सूरत में छोड़ना नहीं चाहिए राज्य सिरकार को सक्त इंस्ट्रक्शन दिया है और ये कहा है कि सिरकार आती रहेंगी जाती रहेंगी लेकिन महिला सुरक्षा सबसे पहले है महिला सुरक्षा को लेकर किसी भी सूरत में जो भी दोशी हो उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा अब जब प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने इस पर अपना बयान दे दिया है तो ये क्या राजलितिक मोड लेता है और क्या सचाई खुलकर सामने आएगी ये तमाम चीचे है चर्चा के लिए लेकिन उससे पहले देखिए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने क्या कुछ कहा है आज देश का कोई भी राज्य हो अपनी बेहन और बेटियों की पीड़ा को उनके गुसे को पैस समझ रहा हूँ मैं एक बार फिर देख के हर राज्य नितिक दल से कहूंगा हर राज्य सरकार से कहूंगा कि महिनाओं के खिलाब अपराथ अक्षम में पाप है दोशी कोई भी हो वो बचना नहीं चाहिए उसको किसी भी रूप में मदद करने वाले बचने नहीं चाहिए अस्पताल हो, स्कूल हो, सब्तर हो क्या फिर पुलिस व्यवस्ता है जिस भी स्तर पर लापरवाई होती है सब का हिसाब होना चाहिए रे सरकारे आती रहेगी, जाती रहेगी लेकिन जीवन की रख्षा और मारी गरीमा की रख्षा इस समाज के रुप में भी और सरकार के रुप में भी हम सब का बड़ा दाइत्व है और इसी मामले पर हम बाच्चित करेंगे, हम आसाथ मैमान जुड़ चुके है हमार साथ टी-मसी की तरफ से संजे पांडे जुड़े हुए है वही बीजेपी की तरफ से रादिका भटाचारिया शाह जुड़ी हुई है आप दोनों मैमानों का स्वागत है संजे पांडे जी, क्या लग रहा है कि कुछ छुपाने की कोशिश की जारी है क्यूंकि CBI के हाथ में आप केस चला गया है और परते दर परते खुलनी बाकी है चापे मारी चल रही है, क्या कहेंगे देखिए गटला के घटले यह जो गटला गटी है इसकी तहकिकात होनी चाहिए आई इसकी तहकिकात में राज सरकार कापी एक्टीव रही है कई जगए उनको किस रूपर दिखाएगा हुद पर हम चर्चा नहीं कहीं आप लेकि राज सरकार खास कर भूकमन जी इसमें काफी एक्टिव रही मामला CBI के पास है अगर एक्टिव थी तो CBI के हाथ में कैसे गया संजय जी पुलिस क्या कर रही थी तो नियारे ने इस मामले को CBI उनके सामने जो तर्थ है रखा गया वो तर्थ हुआ पुरी पुली नहीं रखे गई जिसके करण उने जो है ये मामले को पुलीस डांकर के रख दिया तो CBI के पास यह अची बात है किसी चीज का जो है एक दम इंडिपेंडेंट और साफ सुत्रा जड़ी उसका जाच होता है तो बहुत अची बात है CBI को जड़ी बदाश करती है तिसमर कहा बात है चाहा स्टेट एजनसी करे चाहां CBI करे उसमें किसी तरह का कोई भी कोई भी बात नहीं है और नहा हमें ल प्रिंस्पल का पॉलिग्राप टेस्ट हो चुका है तो सारा मामला CBI के हाथ में ठीक है रादिका भट्टा चारिया जी अब यह जो बार बार आरोप लग रहे है कि कुछ ना कुछ राज्यसरकार चिपानी की कोशिश कर रही है सबसे बड़ी बात कि कॉलेज के प्रिंस्प तो गोटायले की बात अधी आप ठीक है उन पर आरोप लगे है लेकिन कभी हम उसके उसके अंतिम बढ़्यती तक नहीं कि गोटायला उस पर साबित हुआ जदी है ठीक है यह को ड़ाब करने की जरुब नहीं जो घटना घटी है पहले हम उस घटना पर ही अरे संजय सार सब सब के तार जुड़े हुए न सर यहीं तो खंगालने की कोशिश हो रही है एक के बाद ही एक तार जुड़े हुए अगर अलग मुद्दार आता तो मैं नहीं पूछती ठीक है राधिका जी जवाब देंगी सर बिलकुल राजनीती होनी भी नहीं चाहिए लेकिन तार जब जुड़ रहे है तो परत दर परत तो सब खुलेंगे न आपी तो कह रहे ना कि स्वागत है सीवी आई अगर जाच कर रही है तो अच्छी बात है क्या कांड हुआ है एक एक बच्ची की रेप कर हत्या कर दी गई बहुत शर्मनाग बात है और आप खुद भी तो सपोर्ट कर रहे ना कि इसकी जाच होनी चाहिए तो बस जाच हो रही है ठीक है रादिका जी जवाब दीजेए पहले तो मैं कि हम उत्तेजित नहीं होंगे हमारे बार तालाव में हर दिसकाशन करेंगे एक दूसरे के उपर नहीं बोलेंगे सबसमा हमें सुनपाएंगे पहली बात ये है कि राजबीती को आप इस केस से हटा नहीं सकते हैं यूँ कि ये एक स्टेट गवर्मन्ट के हस्पताल में ये कांड़ हुई है इस ये एक मिनिस्ट्री ऑफ हेल्फ और स्टेट अवेस्ट बेंगॉल के नीचे ये हस्पताल आता है कि जो फ्रिंसिपल है जब बात निकलती है तो दूर तरल जाती है अब इस फ्रिंसिपल के बारे में तब को पता चल गया है कि ये शखस कितना गिरा हुआ इंसान था और है आप मुझे बताइए कि अगर हमें किसी के बारे में ये application से ही ये position देते होंगे कि हमें प्रिक्टपल की जरूरत है आप गरा इसके लिए दर्फास लिखे हम देखेंगे आपकी qualification क्या है background क्या है कि नहीं उसके बारे में इतना कुछ पता है लोग जानते हैं और उसके कारोबार उसी hospital में होते थे आज लोग कहरें कि शव और गन्स दवाई टेंडर स्टूडंस से पैसे लेके पास करा नहीं सब अगर वो करते थे तो ऐसा इंसान को आप एक बार निकालते हो फिर मुर्शिदाबाद में डालके वापस आप उनको कहां पे किस लिए लाए हो अगर आप लोग एक बिल्कुल स्वच तरीके से आप आपका सब्ता चलाते तो आप क्या करते हैं आप पहले कहते हैं इसके उपर कारणामे करो पता करो यह बंदा कौन है इसकी हिम्मत कैसे है कि गवर्मन्ट हॉस्पिटल में ऐसा कारोबार करें जो अच्छा एडिनिस्ट्रेटर होता है मुझे प्लीज कहने दीजिये जो अच्छा एडिनिस्ट्रेटर होता है ऐसा कोई घिलोना एक ऐसा रेफ और मर्डर बलतकार और ऐसा मर्डर हुआ है वो क्या करता? सुरंस पुलीस को बुलाता कि मेरे संस्था में ऐसा हुआ है, आप सुरंस आए और F.I.R. लिखें, ये कैसे हो सकता है मेरे हॉस्पिटल में ऐसा कर? आप पहली आपकी जो रियक्शन होती, आप क्या करते? F.I.R. लिखें, कुछ नहीं हुआ, आप मुझे बता कि ये उट रहा ना कि ये चौदे घंटे जो देरी हुई है, बार-बार सवाल घुम कर वहीं आ जा रहा है, कि देरी क्यों हुई? इस पर हाई कोट ने भी फटकार लगाई है? इसकी सफाई पुलीस के द्वारा दी जा चुकिया है, कि देरी होने का कारण की देखिए, कभी भी जो केस दायर होते हैं, वो सिंपल केस दायर होते हैं, उसके बाद उसके इन्वेस्टिकेशन होती है, रेप का मडर का, एक सिंपल मडर का केस ये हुआ, मरने का हुआ, और वह सी बाते एड होते जाती है कि रेफ हुआ ये उसके बाद मदर किया गया इस तरह मदर किया पोस्ट माटो ये सबाता है वो जो पुलीस नहीं इसकी सफाई दिये कि देरी होने का कारण क्या है उत पर आप इसे बात ये है कि ये इंवेस्टिगेशन के अंतरगत है और जहां तक कि ये बात है ना प्रिंस्पल का कोई सफाई देना चाहरे है ना कोई अभियूक की सफाई अभियूक को किसी तरह का पोटेक्शन की पुलीस के द्वारा है ये सारी मामले है ये मामले का तक्यात होगा लेकिन संजे जी ये समझने की जरुष्ण करना पढ़ा और सबसे बड़ी बात कि ममताबotomayर जी घुझसणक पर उतरी है क्यों अपने सरकार से वो क्या कहना चाह रही है अपने सरकार से नहीं वो इस मामले का इस से इतनी दुखी है इस घटला पर इतनी पड़ित है कि वो खुद इसके लिए तहकीकात के लिए इसके अंति परनती के लिए खुद बैचान है अगर सरकार खुद करे अपने खिलाफ तब फिर तो लोग को सोचना पड़ेगा कि फिर वो किसके पास जाए अगर सरकार खुद सरक पर उतर कर विरोध परनाशन कर रही है तो सरकार विरोध परनाशन नहीं कहा रही है बलकि इस घटला को अंति परिनती तक जाने के लिए ये उसके सपोर्ट में है कि इसकी तो इसका परिनाम मिलना चाहिए और जदी इस घटना में जो जो सामील है उसको सक्त से सजा मिले ये हमारी पार्टी नेत्री का विशन है अंतरगत में उसने सी आईडी की बात की ठीक है और जदी कोट ने न्याले ने जदी आदेश दिया तो उसका पूर्णता आदर करना हमारे दर्म है इसलिए मैंने जो समय उन से मागा था अब सीवी आई के हाथ में चले के हमने सुविकार कर लिया कि सीवी आई के न्याले की मा सामने आ जाएगा जदी राज सरकारी के ओफिसरों की कोई ठामिया होगी राज सरकारी ओफिसर उसके लिए जदी उत्तर नहीं होगी उनको भी बकसा लिए ये भी ममता बैनेर जी ने एक उदाहरण दिया था 2004 धननजे चैटर जी को जब फासी हुई थी इस मामले का उन्हे के चक्कर में कोई निर्दोश फासी पर ना चर जाए उनका साफतोर पर ये कहना था कि धननजे चैटर जी को जिस तरह से फासी हुई थी वो फासी सही नहीं थी अब तो वो दुनिया में नहीं है लेकिन अभी भी ये माना जाता है कि वो निर्दोश रत था और इसके बाब पर जूद भी उसे फासी हुई इसका उदारन उन्होंने दिया पहले तो मैं जरा संजे जी की फायार की बास पर जरा आती हूं फर्स इंफरमेशन रिपोर्ट अब बारदात के समय जो दिखता है जो दिखा है जो पुलीस समझता है उसके उपर फायार लिखी जाती है तो इसके उपर यह इन्वेस्टिकेशन के बाद कैसे मरी इसका कोई बतलब नहीं होता है अब पहले इसको रिपोर्ट करें न यह हो गया है यहां पर मेरे संफा में इसने बज़े हमें एक शब मिला है इस रूप में यह पहले फायार में जाती है अब ही देखिए यह जो पाच दिन छे दिन का जो उनको दर्मियां का वक्त मिला इसमें प्रमान का क्या हुआ मिटाया गया छुपाया गया इस प्रमान के साथ क्या क्या सी भी आए तो अब आई है जब सब कुछ साफ हो गया जब इतने सारे चार हजार लोग संख्या में आके हस्पताल में तोर फोर करके गए आप मुझे एक बात बताईए और क्यूंकि मैं एक सामान मागरिक के रूप से ये सवाल कर दियू ये क्या पैरेशूट में आके उत्रे थे हस्पिटल के पास ये कपसे एकठे होके चल रहे थे क्या पुलीस को एक खबर भी नहीं था कि ये हस्पताल की और ही जाएंगे क्योंकि ये विरोध पदर्शन में जा रहे थे क्या वहाँ पर उन लोग ने वो सब बंदोबस नहीं कर पाए थे आम तोर पे पुलीस तो हर एक चीज इस्तमाल करती है चाहे टियर गैस हो या पानी से उनको रोका जाए इसका कोई प्रभण नहीं था एक ऐसे हस्पताल में जहां पे महाकांड हुआ था ऐसा और देखिए अभी इसमें दोशी कौन है कितने थे किसने किया कौन किसको छुपा रहा है यह बात कहां तक गई है इसके पीछे समर्थन जो था प्रिंसिपल का संदीब भोश का कौन दे रहा था उसे समर्थन कि भागे भागे एक MLA और एक राज्यमंत्री गया उसको बचाने के लिए अरे यह तो एक आमनाकरिक है ना संदीब भोश मैंने जो सवाल किया उसका भी आप जवाब दे दीजे फिर संदीब जी से जवाब दे दे लिए पहले किसी के मैं बता रही है यह नहीं है गलत इंसान को फासी नहीं लगने चाहिए पर इस एसमें हम पहले पता तो करे कौन सा बंदा क्यूंकि अगर आप इस संदीब राय को देखे बिल्कुल उसके चम्रे पे जिल्थ पे ना कोई दाग ना कोई जखम अगर कोई मेरे उपर जोड लगाए क्या मैं उसको भगाने के लिए हटाने के लिए उसको काटूंगी नहीं नोचूंगी नहीं चिलाओंगी नहीं क्या मैं लेट तो यानि राधिका जी आप भी इत्वाक रखती है मुखे मंतरी ममता मेनेर जी की बातों पर कि कही न कही हो सकता है संजय राय दोशी ना हो इस बात से आप इत्वाक रखती है क्या यह बस पेश कर रहे हैं इसको एक अब यह सी बी आई को के लिए बहुत एक मुश्किल सा एक जैसे शशान सिंह राजपूत का था यह सी बी आई के यह बुश्किलाद है क्यूंकि उन्हें लोगों बहुत साथे लोगों से पूचताच करनी परिक है इनलेदाव परिक है अब बताए्यवकूत है किसी भी व्यक्ति को निर्दोस व्यक्ति को सजाड़ ने मिलनी चाहिए कि कानून सब्दिन कहता है यह कानून और यह हम लोग के बीच भी यह बात रहती है कि निर्दोस ब्रक्ति को कभी नहीं फसना चाहिए हम वो सब बात पर नहीं जा रहे हैं हम यह बात कर रहे हैं कि यह CVI को पूरी मौका है कौन सा डॉक्मेंट देखना है किस ब्रक्ति से पूर्टाज करती है कहां क्या और कौन-कोन सा ब्रक्ति इसमें इन्वाल्व है उनको देखना हूँ CVI देख थे इसमें कोई शक्त नहीं है और उसके जितने भी CVI को help की जरुवत है ममता बनर्जी का खुद ठीक है संजय जी समय की कमी है अंतिम सवाल का जबाब ले लेती हूँ अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कह दिया है कि नीचे से लेकर उपर तक जो भी दोशी हो उन्हें छोड़ना नहीं चाहिए राज्य सरकार को उन्होंने आदेश दिया है कि राज्य सरकार को इस पर त्वरित कारवाई करनी चाहिए क्या कहेंगे लेकिन सर्जे जी उन्होंने नाम कहा लिया उन्होंने तो ऐसा नहीं कहा कि कोलकाता का है अब तो आदर करना मेरा वी मेरी जिन्हेवारी है लेकिन सर्जे लेकिन उन्होंने कोलकाता का नाम नहीं लिया ना सर्श्व अपने बहुत सकते हैं उन्होंने कहा कि जिन्राज्यों में हो रहे है जो घटना सामने घटी है उस तब घटना के संदर में जड़ी कोई बात बोली जाती है तो वो जोड़ा जाता है उसका तार अरे तो सर इसके बाद भी घटना है हुई ना बदलापूर अभी तो आपने कहा उत्राकांट बदलापूर ये सब तो केस हो रहे हैं आयोध्या मे लेकिन मैं कोलकाता की सिर्फ बात नहीं कर रही हूँ और ने राजियों में भी इस तरह की केश हुए महिलाओं की सुरक्षा अब महतुपूर्ण हो गई है नहीं लगता है कि आपकी सरकार है और इस पर कुछ सक्त नियम बनाने की जरुवत है बिल्कुल ये हमारे लिए एक नैशनल इशू बन गया है आप देखे कामो दीपक चित्र पर्नोग्रफी जिसे कहते है उससे योग उत्तेजना पैदा होती है फिर आपका मुक्ता सेक्शल परवर्जन हो रहा है ये पूरे देश में है क्योंकि आज सब के हाथ में मोबाई है बच्चों के पास कामो दीप संपाइबर में भी इसीने ऐसा किया यहाँ जहाँ होगा हम और है देखिए कल पनाह सब किसी और पर होता हम कल्पना करते कि अगर हम पहों होता तो हम क्या करते क्यों करते हैं पर ठेल के आज दूसरी बात में कहती हूँ, यहाँ पे बंगाल की सरकार में एक हिट्टर जैसी महीला है, चलिए, समय की बस हम कामी है, हमें बस समय इतनी की हिजाज़त देता है, तो कोलकाता रेप कान को लेकर अब देश भर में, उबाल तो है ही, लेकिन अब सबकी नजरे टिकी हुई है कि आखिर कब पीडिता को नया मिलता है, और कब सही दोशी पकड़े जाते हैं, क्योंकि अभी तक यही कहा जा रहा है कि एक निर्दोश को सजा नहीं होनी चाहिए, असली दोशी को पकड़ने की जरुवत है, लेकिन मंतव एनेट जी सरकार की किलाब जो सतरह से उबाल द कानून यही बात है कि महिला सुरक्षा को लेकर आखिर कब सक्त कानून बनेंगे, कब महिला खुले आब सरकों पर घूम सकेगी, संस्थानों में काम कर सकीगी, क्योंकि यह तो कहा जा रहा है कि महिलाओं को बराबरी का दर्जा दिया गया है, लेकिन बराबरी का दर्जा क् पचमुच इस हालात में मिले हैं अभी तक महिलाय सुरक्षित नहीं है उनकी सुरक्षा का क्या होगा और कब नए कानून बनेंगे इस पर सबकी नजरे तिकी रहेंगी फिलाल वार पलट वार में बस इतना ही आप देखते रहें यह रफ्तार मीडिया नबसकार